उनका घर 5th floor पर है तो चड़ते हैं हम लोग दूर सीधे चड़ते हैं यूजली क्या होता था कि मैं 4th floor पर जाके थाख जाती थी हमेशा और फिर मैं break लेके फिर 5th floor को cover कर दे थी चड़ती थी इस बार क्या हुआ कि मैं जब चड़ी तो मैं 1st ज 2nd floor पर जाके थाख रही फिर मैं एक फ्लोर चड़ी फिर मैं धरते ही फिर जैसे तरसे मम्मी यह पहुंची है फिर दूसरी चीज़ क्या होई कि मेरे घुटनों में दर्गों में लगया और असा लगा जैसे घुटने यह होता है आलग से निकल के गिरेंगे भाग सीरियसली इस हुआ अब मुझे समझ न बारे में तो आप शॉक रहे जाओगे कि इसके पीछे रीजन्स क्याते हैं किस वज़े से यह सब चीज़े हुई और यह नहीं और भी बहुत सारी चीज़े हैं तो जो लोग मुझे नहीं चानते हैं मेरा नाम डॉक्टर नीटा सिंग है मैं काई विजीशियन हूं और मैं क सिर्फ सच होता है इस चैनल पर कुछ भी जोट नहीं है तो जो लोग चाहते हैं कुछ अच्छा सीखना लाइफ में वो इसे जोड़ सकते हैं यह अपनी मर्जी पर है मैं मेरा मुझे बहुत जली थकानों ने लगेती है अभी कुछ टाइम से और मुझे दिन में सोने अच् जब भी उठ उचा एक घंटा दो घंटा कभी-कभी ऐसा होता है ज्यादा भी सो गई विसे मंबी खर गई तब में ज्यादा सो गई थी तब भी उठके ऐसा नहीं अधिक फ्रेश फीलिंग रोती है तो वो भी बिसिंग थी तो यह दो चीज़े थी कि जॉइन पेंश्रू ह लुष्य खूप करें खूपी तो यह सुचा नहीं पूर्ए नहीं हो लिए थी किसी भी तरह से पूरे ताम स्ट्रेस था तुर मैंने सोचा कि क्या चीज हैं जो मुझे एक खाना, पीना है भी से एंवाद है, लाइस्टैल भी कॉई से चीज नहीं हैं को यह तो मैंने एक है स्टार्ट कर दी हो उसकी वेरिस एफेक्ट वो रहा हूँ फिर मैंने डीपली सोचा इसके बारे में तो मुझे पता चला कि एक चीज़ नहीं काफी मन्त से इंफेक्ट और इस एर हो जाएगा बट एक पिछले दो महिने से बहुत डीपली सोच नहीं वो थी कुछ प्रॉब्लम्स लाइफ में जो आ रखी हैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा सोच लगी बहुत ज़्यादा पूरे दिन तो उसके बारे में पूरे दिन सोचती थी उसकी वज़े से आप यकीन मानिये स्ट्रेस की वज़े से सब चीज़े मेरी बॉड़ी में आएं और इसका रिलाइज़ेशन मुझे जैसे ही हो तो मैंने अपना ट्राइपर उठाया और फोन उठाया और मैंने सुच आपको बताओ इससे पहले कि मैं भूल जाओ इससे पह आप आती है तो हम उसका उतना स्ट्रेस दे के नहीं सोचते हैं हम सोचते है इतो नॉमल चीज़ होता रहता है हमारे साह में तो जब मैंने खुदा एक्स्पिरेंस किया तो मुझे लगा कि नहीं नहीं है जो हम बहुत लाइटली लेते हैं इस चीज़ को यह बहुत जादा तो इस पर हमें ध्यान देना जरूर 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 चाहिए आगे मैं आपको बता तो जो मेरा टाइटल है कि stress is a killer यह ब्रुकुल सही टाइटल है क्योंकि मेरी body में इतनी जल्दी changes आ गए body mind's soul तो पता नहीं but body and mind में बहुत जल्दी changes आ गए मैं जब उस topic के वारे में सोचती भी हो ना तो मुझे बहुत गहरी नहीं जाती ऐसे लगता है पुरी body में muscle pain मैं कोई pinch करते ना इस तरह से अभी भी करूंगी तो आप जो fit बनता है उसकी pinch करूं उसको दर तो और इंचो stressed बनता होता है उसकी body भी चलारी होती है please बहुत भुन हर लिया पूरे उपर से निचे तक stress को इसको release करूं निखालो उसको यह changes हुए बहुत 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 जल्दी जैसे मैं screen देखती हूँ पूठ जाती है बुक्स पढ़ती हूँ बुक्स पढ़के में आके दखती हूँ लेकिं मुझे फिलींद आ जाती है लेकिं screen देखके वैसे अंखों में जल्वन हो रही है तो वह अचानक सरी होता है पहले से accumulated होता है और पर जब निकलता है तो आप उसको संभाल नहीं पाते हैं आप सरदल संभालो body pain संभालो joint pain क्या क्या आप संभालोगे आप सोचो जरा क्या क्या आप संभालोगे तो आपके face में भी changes आते हैं जबको मेरा face दिख रहा है मैं पहले कि कोपर भी हो सकता तो आप दिखाऊंगी बट face में भी बहुत सारे changes आ जाते हैं तो मैं यह बोलना चाहती थी कि stress को बिल्कुल भी lightly मतलो अगर आप किसी भी stressed situation से जा रहे हो उसको मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूं क्योंकि मैंने experience किया हर छोट-चोटे level पर मैंने experience किया तो मैं इसको बहुत अच्छे से समझ सकती हूं लेकिन यह जो गलती करते हैं कि stress को बहुत lightly लेते हैं वह मतलो कि यह गलती मैंने भी same की same चीज मैं सोचते थी कोई बात नहीं मैंना मुसमें चीज को ध्यान नहीं देते हूं हमारे युस्ट हो जाते हैं कि तनाव खोकला कर देता है इसान को बस वही चीज अब समझ लो मुझे ऐसी ही feeling आती है कि तनाव की वज़े से मैं इतनी जादा खोकली हो गूई हूं मतले मैं कुछ करना चाती हूं कर मैं कर नहीं बाती हूं आप वीडियो को यह देख लो माने कि इतने दिनों बाद शायद एक वीडियो अप्लोड करने की हिम्मत भी उठाई है क्योंकि मुझे लगा यह चीज कि नहीं नहीं लोगों को बताना चाहिए आज कर लोग बहुत stress situation में है शायद किसी एक की help हो जाए इस चीज से क्योंकि यह मैंने कुछ फेस कर लिया तो इस बिल्कुल एकदम genuine चीज है कि आप stressed रहेंगे तो आप बहुत चीज आप अपनी खराब कर लेंगे जबहले आपकी health खराब होगी mentally or physically both दोन तरह सा टूटेंगे फिर आपका रहन से और हर चीज लाइस चली खराब रहती है पूरी family आपकी कितना इक तरह से ignore होगी अगर आप ध्यान भी देते तो आप देपे ध्यान नहीं देपाते तो के पर भी stress निकलता ही है और आप पूरट है मतला में एक गदल है illusion, illusion या अलग सा ही महल सा बन जाता है कि अपके दिमागे एदिगे तो उसमें आप फसे रहते हैं तो आप कुछ भी ही सो सकते हैं वही फैसला लेने के आपने ताकर प्री वच्टी आप कुछ भी सोचते हैं बड़ कर नहीं पाएगे ऐसा मेरे साथ हुआ है कुछ भी सोचने कर सोचते हैं तो आप strongly उस पर खड़े ही नहीं हो सकते हैं क्योंकि आप इतने स्ट्रेस होते हैं आसे लगता है कोई चीज बहार है आपके सर्पे जो आपको प्रूपता है माना करता है कि नहीं यह चीज नहीं मेरे शू करेंगे ना ज på इसके result मिलते हैं जबीते हैं मैंड साहिव करता है गार। के माँड सही काम करता है भूब करते का और आपको पदिमाग साही काम करते हैं पर अच्छे काम करेंगा कर सकते हैं..... साथी साथ.. जो अच्छी लगता है.. य contain aah.. एक ऐसा सब ऊच्छी तुछ्ष सब कर सकते है अगर आपको स्टार्टिंग में आदत ही नहींस कर saद नहीं थौन पर त्लम पर फशहर्टा है तो सबस्ट्राट कर सकते है और बुक पढ़ सकते हैं, और स्क्रीन टाइम थोड़ा कम कर दीजे, थोड़ा कोन कम देखेंगे तो उसे फर पढ़ता है, फोन का टाइम थोड़ा सा रिडियूस कर दीजे, खुश रहिए एक होबी ढूंडें जो आप कर सकते हैं, अच्छा ये मेरे लिए मुश्किल था, ए तो दिमाग ब्लैंक हो जाता है, अभी भी ब्लैंक हो जाता है, फिर मुझे ऐसे लगा कि हाँ, मुझे लोगों को शेर करना शायद पसंद है, एक ए चीज मेरे दिमाग में आई, सिर्फ एक चीज, कि लोगों से शेर करना पसंद है, जो एक्स्पिरियेंसे हैं, उनको सच प कोई भी आपकी होबिये उसको परस्व कर सकते हो इस सब चीज एक साथ आप करोगी और आपको रिजल्टी बिल्ट रहे करने हैं सबसे फ़हले तो आपको इदेंटीफाय करना है कि आपको पता है तो कोशिश कीजिए कि उसके कुछ रिजल्ड निकल सकता है तो अपने मैंसेज दीजे कि मैं इसके लिए कुछ करना ही सकताओ तो पीशे थीके थोड़ा सा पूशिष कीजिए थीरे-थीरे कोशिष कीजिए अपनी चीजों को ध्यान अपने अपका कर रिल्यक्स कीजिए जो लोग आपको हर्ट करतें इंटेंश्नली या अनिटेंशनली मेरे साथ भी और रुलाएंगे आपको आप इतने बरिशान हो जाओगे आपको लगया कि क्या है लाइफ में कोई डिरेफशन नहीं दिखता कुछ नहीं दिखता ब्लैंक ब्लैंक लगता है ऐसे लोगों से स्टेंप पे तूर हो जाओ जाओ बोरा माने अच्छा माने मेंटली दूर हो जाओ फिजिकली आप नहीं दूर हो सकते हैं साथ नहीं रहना तो थोड़ा सा जैसे ही कुछ बोलें जो आपको पसंद नहीं है इंग्नोर कैसे करते हैं कि आप आपने सुनाओ माइंडफूलनेस कभी सुनाओ तो पर ध्यान किसी और चीज़ पर रखे हैं आस तरीका मुझे तो नहीं लगता कोई है यह चीज केजिए और खुश रही है और न्यूटिशन की बात करूं में अकर न्यूटिशन आपको बोड़ी को लगता ही है जो आप स्ट्रेस होते हो आप की तरह ही कुछ कर लीजे कि तरह अची चीज़ खा लीजे तो बोड़ी पस आपको जिंदा रखना है इसलिए आपको न्यूटिशन का बस उतना ही बेनिफिट मिलता है लेकिन आप सच में चाहते हो की न्यूटिशन का बेनिफिट आपको पूरा मिले अप अच्छी एक हेल्दी लाइजी है एनर्जेटिक रहे पूरण है खुश रहे खुश एक वह पर लेकिन उसको रखने के लिए खुश रहने के लिए आपको बहुत चीज़े करनी पड़ते हैं बैलेंस लाइफ में तो उसके लिए आप जबसे बहले स्ट्रेसट आईए उसके बार अपने खाने पे इस तरह से ध्यान दीजेए कि आपको कभी भी ऐसा ना लगे कि हाँ अब नुटिशनल डेफिशनसी हो सकती है क्योंकि यूशली बाडी बहुत समझदार होती है कोई जरूरी रही है क्या पुछ रते चपन होगी बहुत लेकि आने हो तब वह पुश हो दिए कहा मुझे पुर साटिस्टिस्ट्शन मिली है असा नहीं, अब यह कुनेक्ट कर प खुश को खुशी को अब पचान दोते हो या इसकी वैली तब करते हो जा आप सकती हो इसे मैंने को है मुझे लगता था कि मैं वह अगा फिट हूं में जोइन्स वगारा परफेट है मैं मन्दर खवन नहीं लेकिन मुझे से लगता था कि महवान ने ब्लेसिंग दिये, ब्ल सब्सक्राइब करते हैं मैं कुछ करती भी नहीं थी तो कुछ करते ही क्या है आपको पता है कि क्यों हर चीज एक साथ हुई जैसा आपके सब पे नहीं एक दम से कोई चीज आफ़ा आ जाए और आप कैसे उठोगी उसके लिए पको प्रिपेर तो पहले से होना पड़ेगा तो आप अभी से प्रिपेर खुश रही है ताकि कोई भी चीज आपके लाइफ में आती है फुचर में मैं विश्कर में कि आए ना कोई प्रोग्रम आपके लाइफ में बट अनेक्सपर्टिटली कोई वीचीज आती है तो आप उसको जहल पाऊ और आराम से निकल जास आपके ध्यान कीचिये और खुश रही है थैंक यू सो मच पाऊचे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग से शेयर करके आप अपने फीद्बेक जरूर देना इस कमेंड सेक्शन में कमेंड जरूर करना लाकि मुझे एक आईडिया हो कि आप लोग को समझ में आया या आपर लेट कर पाए या नहीं थैक यू सो मच गाइस and keep smiling